गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, बात करेंगे एक एक्सक्लूसिव खबर की Cox and kings के बारे में। पूरी सरल भाषा में इसका विश्लेषण करेंगे, Fundamental Analysis करके बताएंगे फ्रॉड का क्या चल रहा है, इसके बारे में क्या लेटेस्ट न्यूज है, और अगर आपको खरीदना है एज अ पेनी स्टॉक तो क्या है राइट बाइंग लेवल अभी के मार्केट पोजीशन के बेसिस पर। चलिए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम इस कंपनी के बेसिक इंफॉर्मेशन के बारे में। तो अगर कंपनी के बारे में बात की जाए, चलिए वेबसाइट पर चलकर ही देखते हैं। तो देखिए, हमें अच्छे से मालूम है, जब अच्छे से याद है सॉरी, जब अर्ली 2000s में इंडिया में ट्रैवल एंड टूरिज्म का क्रेज चल रहा था, एयरलाइन इंडस्ट्रीज बूम कर रही थी, तो Cox and King was understood कि इंडिया का सबसे बड़ा हॉलिडे पैकेज बुकर है यहाँ पर, जो कि एक सही भी है। अब अभी भी उनके पास में पैकेज बहुत अच्छे हैं, बट कंपनी की इमेज इतनी खराब हो चुकी है कि फ्रॉड के चलते हुए अब लोग बाग इसमें अपना पैकेज भी बुक नहीं करना चाह रहे हैं। ये होती है एक बहुत खराब सिचुएशन अगर कंपनी में किसी तरह का फ्रॉड पता लगे। तो देखिए, इनके पास में आप चाहे यूरोप जाना चाहें, चाहे आप एशिया में जाना चाहें, सिंगापुर और बाली फॉर एग्जाम्पल, तो आप जहां भी जाना चाहेंगे इनके पास में पैकेज अवेलेबल है। अगर हम इसकी कुछ एडिशनल Fundamental Analysis किया जाए तो कंपनी की मार्केट कैप महज 28 करोड़ की रह गई है। देखिए, एक समय पर ये हजारों करोड़ों में हुआ करती थी, अब सिर्फ 28 करोड़। ये होते हैं वेल्थ इरोजन। तो इसमें कुछ Fundamental Analysis की तरह से अगर देखें, अभी इसकी जो हमारे पास में डाटा अवेलेबल है करंटली फॉर इसकी सेल्स का, तो सेल्स दर बर दर घटती जा रही है। अगर आप सितंबर 2019 की सेल्स देखें तो महज 300 करोड़ की सेल्स रह गई थी कंपेयर टू 600 करोड़ की एक साल पहले। और प्रॉफिटेबिलिटी इतनी ज्यादा कोई प्रॉफिटेबिलिटी नहीं है, सब लॉस मेकिंग यूनिट है। अब यहीं पर अगर हम इसकी होल्डिंग देखें तो मोर देन 84% होल्डिंग पब्लिक के पास है। ये एक अच्छे साइन नहीं है। प्रमोटर के पास महज 12% होल्डिंग है और डीआईआई के पास 2, एफआईआई के पास 1.2%। तो उस दृष्टि से देखा जाए तो आप और हम जैसे लोगों के पास में बहुत हाई लेवल पर ये क्वांटिटी अवेलेबल है। Please consult your financial adviser before investing in trading. अब अगर हम बात करें इसके टेक्निकल लेवल पर, तो देखिए टेक्निकल लेवल पर इसने दिसंबर का मंथ थोड़ा अच्छा स्टॉक्स, पेनी स्टॉक्स के लिए अच्छा रहा है। एक रुपये चालीस पैसे से बढ़कर ऑलमोस्ट दो रुपये तक चला गया था। अभी फिर रिट्रेस किया और यहां से ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। ये लग रहा है कि यहां पर एक रुपये पचास पैसे और एक रुपये साठ पैसे के बीच में बहुत अच्छी डिमांड जोन रहेगी। तो ये सबसे पहला डिमांड जोन है जहां पर आपको अपनी क्वांटिटी खरीदनी है। बुलिंजर बैंड क्या कह रहा है? बुलिंजर बैंड भी ये कह रहा है अब यहां से जो रिट्रेस हो चुका है ये एक सौ एक रुपये साठ पैसे पर आप इसको करंट मार्केट प्राइस पर खरीद सकते हैं लॉन्ग टर्म के अगर आप व्यू देख रहे हैं एज अ पेनी स्टॉक। दोस्तों, पेनी स्टॉक का Fundamental इन्वेस्टमेंट क्राइटेरिया अलग होता है, लॉन्ग टर्म के लिए लार्ज मिड कैप, लार्ज और मिड कैप का Fundamental अलग होता है। तो इसका राइट लेवल की एंट्री बहुत सही होती है जो आपको ध्यान रखना है। अब अगर हम मैकडी को देखें तो मैकडी ने क्योंकि clear cut sell signal generate किया था, पर सेल का मोमेंटम आगे चलकर लग रहा है, जैसे ये कल की ट्रेड हुई है, थोड़ा सा पॉजिटिव रहेगा। अगर एलिगेटर इंडिकेटर के बेसिस पर देखें तो इसने बहुत अच्छा एक रुपये पचास पैसे का सपोर्ट को रिस्पेक्ट किया है, तो यहाँ से ऊपर जाने की काफी उम्मीद है इसकी। और आरएसआई भी इसका न्यूट्रल जोन में 52 के आसपास आरएसआई है, तो टेक्निकल पैरामीटर पर यहाँ पर बाइंग बन जाती है। पर दोस्तों ध्यान रखिए, पहला लेवल का बाइंग आपको एक रुपये साठ पैसे के आसपास बता रहे हैं, पर आप अपना कॉस्ट दूसरा लेवल का बाइंग के लिए बचा के रखिएगा, वो है एक रुपया बीस पैसे का। तो इस तरह से स्टैगर्ड मैनर में खरीदेंगे, आपको फायदा रहेगा लॉन्ग टर्म के लिए। अदरवाइज वो कैश रहेगा आपके पोर्टफोलियो के लिए, आप उसमें कोई भी स्टॉक यूज कर सकते हैं। और दोस्तों तो ध्यान रखिए, आपके लिए एक नियम है हमारे चैनल का फाइव बाई फाइव। अगर आप पेनी स्टॉक में निवेश करते हैं तो पांच अलग अलग कंपनी को चूज कीजिएगा और एक कंपनी में दो परसेंट अगर वो स्मॉल कैप है और अगर मिड कैप है तो पांच परसेंट तक का निवेश कर सकते हैं। हम लोग निफ्टी और बैंक निफ्टी में इंट्राडे एक्टिव ट्रेडिंग को सिखाते हैं। अगर आपको ये सीखना है तो आठ हजार रुपये चार्जेस के बेसिस पर आप डेली अर्न कर सकते हैं। हमारा टेलीग्राम चैनल देखिए कितने अच्छे लोगों ने अर्निंग किया है, आप उसको एक महीने के लिए ट्राई कर सकते हैं। आप वैसे भी पैसा अगर लर्निंग करना है तो आपको थोड़ा सा मेहनत करनी होगी और थोड़ा सा गाइडेंस चाहिए जो हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। ये न्यू ईयर स्पेशल है, अगर आप नेक्स्ट ईयर आएंगे तो इसका प्राइस इंप्रूव इंक्रीज हो जाएगा। चार वीडियो प्रस्तुत हैं। जय हिंद जय भारत, आपके लिए बाय गाइस।